Hello everyone, welcome to our channel. कैसे हैं आप सब? तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी paneer tikka open sandwich की रेसिपी। बहुत ही ज़्यादा इजी है और बहुत ही जल्दी बन जाती है और इसे हम बनाएंगे पैन में। इसके लिए हमें माइक्रोवेव की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बच्चों को ये रेसिपी बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी, साथ में बड़ों को भी उतनी ही अच्छी लगेगी। आप इसे झटपट ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं, इवनिंग स्नैक में भी बना सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक देखिए। So let's start the video. तो यहाँ ले लिया है मैंने हंड्रेड ग्राम्स पनीर आ, paneer tikka रेडी करने के लिए। इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच नमक, बहुत थोड़ा सा हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच पनीर टिक्का मसाला। अगर आपके पास पनीर टिक्का मसाला नहीं है तो आप पाव भाजी मसाला भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और एक चम्मच ऑयल और आधा चम्मच कश्मीरी मिर्च, और इसे हल्के हाथों से मिक्स करके दस मिनट के लिए साइड में रख देंगे। अब हम रेडी करेंगे एक पैन। इसमें डालेंगे एक चम्मच ऑयल। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा वो पनीर के पीसेस जो हमने मैरिनेट किए हुए हैं ये रखेंगे इसमें और इसे फ्राई करेंगे टर्न करते हुए। इसे पनीर में एक क्रिस्प भी बहुत अच्छा आएगा और कलर भी बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। और आप चाहें तो पनीर के पीसेस थोड़े छोटे छोटे भी कट कर सकते हैं। और इस तरीके से इसे हम फ्राई कर लेंगे। तो ये हो गया है रेडी और इसे निकाल लिया है मैंने एक बोल में। और थोड़ा ठंडा होने के बाद हम इसमें मेयोनी मिक्स करेंगे एक चम्मच। गरम में मत करिए, नहीं तो मेयोनी एकदम लिक्विड ही हो जाएगी। और एक चम्मच टोमेटो केचप, और इसे अच्छे से कोट कर देंगे पनीर के साथ, बहुत ही हल्के हाथों से। तो ये रेडी हो गया है हमारा पनीर टिक्का। अब हम सैंडविचेस रेडी करेंगे। तो यहाँ ले लिए मैंने दो ब्रेड के स्लाइसेस और इसमें सबसे पहले स्प्रेड करेंगे टोमेटो केचप और ग्रीन चटनी। आप धनिया की चटनी भी ले सकते हैं, आप पुदीना की चटनी भी ले सकते हैं, जो भी चटनी आपको अच्छी लगती है आप वो इसमें स्प्रेड कर सकते हैं। और इसके बाद जो हमने पनीर रेडी किया है वो पीसेस रखेंगे। एक ब्रेड के स्लाइस पर हम पनीर के चार पीसेस रखेंगे।
इस तरीके से। और जैसे हम पनीर टिक्का में यूज़ करते हैं कैप्सिकम और अनियन, वो भी मैंने कट करके रखा हुआ है। और इस तरीके से साइड में कैप्सिकम और अनियन लगा देंगे, एक साइड पनीर के अनियन और एक साइड कैप्सिकम। इसका फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है, इसीलिए आ, इसका नाम है पनीर टिक्का ओपन सैंडविच। और लास्ट में सबसे ऊपर स्प्रेड करेंगे चीज़। मैं यहाँ पर प्रोसेस चीज़ यूज़ कर रही हूँ, आप मोज़रेला भी यूज़ कर सकते हैं इस तरीके से। और जितना आपको चीज़ अच्छा लगता है आप उतना यूज़ कर सकते हैं। और मैंने पैन को बिल्कुल लो फ्लेम पर गर्म करने के लिए भी रख दिया है। और अब हम इसे रखेंगे पैन में, क्योंकि पहले से ऑयल है इसमें, नहीं तो आप इसमें बटर भी यूज़ कर सकते हैं, स्प्रेड कर सकते हैं बटर। और बिल्कुल लो फ्लेम पर रखना है, जिससे ब्रेड का जो नीचे का सरफेस है वो क्रिस्प हो, जले नहीं। और ऊपर स्प्रेड करेंगे, थोड़ा सा स्प्रिंकल करेंगे ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स, और इसे लिड लगा के पकाएंगे जब तक चीज़ मेल्ट नहीं हो जाता। आप देख सकते हैं चीज़ और बहुत जल्दी, दो मिनट भी नहीं लगते इसे चीज़ मेल्ट होने में, और नीचे से भी बहुत अच्छा क्रिस्पी हो जाता है। और इस तरीके से हम इसे फोर पीसेस में कट कर लेंगे। तो ये रेडी हो गया है paneer tikka open sandwich. Hopefully आप सभी को बहुत अच्छा लगेगा वीडियो। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, कमेंट करके अपना फीडबैक दीजिए and subscribe to my channel. Thank you so much.